Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। स्पेशल पावरफुल video होने वाले UPSI दरोगा के लिए इस वीडियो को देखने के बाद आपके जुनून आ जाएगा, जोश आ जाएगा और शरीर में जज्बा आने वाला है, क्योंकि इसमें हम पावरफुल, बहुत ही पावरफुल तरीके से बात करने वाले हैं। टोटल फॉर्म कितने पड़े हैं, कंपटीशन कितना होने वाला है, 2016 में कटाप कितनी गई थी, फॉर्म कितने अप्लाई हुए थे, सब कुछ डिसीजन एकदम क्लियर करने वाले हैं, एकदम क्लियर कट, ठीक है ना। और उसके बाद 2021 में टोटल फॉर्म कितने पड़े हैं, कटाप कितना जाएगा, पूरे OBC, SC, ST, EWS सबको एक सर्विस में सबके बारे में बात करने वाले हैं। तो भैया वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन ज़बरदस्त पावरफुल वीडियो होने वाली है। अभी तक आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया होगा और रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है, रजिस्ट्रेशन यानी एंड समाप्त हो चुका है। अब कोई भी रजिस्ट्रेशन स्वीकार नहीं किया जाएगा, आज से खत्म हो गया है। लास्ट डेट आज थी, मतलब कल थी 15 तारीख, पूरा डेट जो है फाइनली समाप्त कर दिया गया है। ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक टाइम दिया गया था, उसके बाद पूरा रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है। अब कोई भी फॉर्म अप्लाई नहीं किया जाएगा। अब जो कोर्ट में मैटर चल रहा था तो याचियों के पक्ष में गया है, वही एक सौ चौवालीस बच्चे हैं जिनको मौका दिया गया है ओवर एज में। अब कोई भी फॉर्म री ओपन नहीं होने वाला है, अब रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है। अब बात करने वाले हैं, एक एक पॉइंट पे बात कर लेते हैं। 2016 में कंपटीशन कितना था आपको पहले बता चुके हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसी के बारे में, 2021 के बारे में बात करें हैं, उसके बाद क्लियर करते चलते हैं। यहाँ पे टॉपिक आपको दिख रहा होगा, इसके अलावा भी बात करने वाले हैं। जो मेन मेन टॉपिक आपको दिख रहा है, सबसे पहले स्क्रीन पे देख लीजिए। Number one, number one topic है टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए हैं, उसके बाद कंपटीशन कितना रहने वाला है, 2016 में कट ऑफ क्या था 2016-17 में, उसके बारे में बात करने वाले हैं। फॉर्म कितने अप्लाई हुए थे, कंपटीशन कितना था। तो यहाँ पे देखिए 2021 में कट ऑफ कितना जा सकता है, इसके बारे में बात करने वाले हैं। 2016 वर्सेस 2021 में कंपेयर करके बताऊंगा सब कुछ, ठीक है ना। 1 अप्रैल से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हुआ था और 15 जून तक लास्ट डेट थी, जो कि रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है। क्लियर। तो यहाँ पे चलिए फटाफट एक जल्दी जल्दी हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद आगे एक एक पॉइंट को क्लियर करते चलते हैं और आप लोग को समझ में आएगा। वीडियो को जरा से स्किप मत करना, बहुत ही ज़बरदस्त आपको मोटिवेट होने वाले हो, सब कुछ क्लियर करने वाले हैं। तो भैया इसको देख लोगे, उसके बाद आपके तैयारी में चार चांद लगने वाला है। तो वीडियो को स्किप मत करना। जो नए बच्चे होंगे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लो, रेड में लिखा होगा सब्सक्राइब, उसको दबा के तुरंत ग्रे कर दो और उसके बाद ऑल बना होगा नोटिफिकेशन, उस पर जाके सेलेक्ट कर दो, क्योंकि स्मार्ट स्टडी पे इतनी पावरफुल वीडियो मिलती है आप सभी को, शायद ही किसी चैनल पे आपको मिलती होगी, जो कि एकदम विस्तृत रूप में, एकदम पावरफुल और एकदम शॉर्टकट में और बढ़िया से बढ़िया जानकारी, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी नहीं करते हैं। यहाँ देख लीजिए, सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन की बात करते हैं। तो भैया टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए इस पर बात कर लेते हैं, उसके बाद आगे बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखिए आपको स्क्रीन पे शो कर रहा होगा एकदम ऑफिशियली, क्योंकि हम स्मार्ट स्टडी पे ऑफिशियली बात करते हैं तो लगभग कम से कम 10-11 फॉर्म तो हम ही अप्लाई कर चुके हैं आपको दिखाने के लिए। क्या लगभग 10 से 10-12 फॉर्म तो हम खुद अप्लाई कर चुके हैं कि आप सबको दिखाने के लिए एकदम ऑफिशियल, क्योंकि हम एकदम ऑफिशियली बात करते हैं, बिल्कुल भी फेक नहीं बात करते, एकदम ऑथेंटिक और रियल इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश करते हैं, वो भी 100%, ठीक है ना। तो भैया यहाँ पे देख लीजिए, आज भी कभी भी कोई मेरा इंटेंशन नहीं है कि मैं आपको कभी गलत जानकारी दूं, 100% जब भी दूंगा एकदम सटीक दूंगा, सही दूंगा, राइट। तो सबसे पहले आप देख लीजिए ऑफिशियल देख लेना, कल हम लगभग दस बजे, ठीक लगभग नौ बज के पचपन या पचास मिनट पे ऑनलाइन किए थे, क्योंकि हमको पता था हम टाइम को वेट कर रहे थे, जितना टाइम हो जाएगा हमारे लिए उतना ही ठीक रहेगा। तो हम अच्छे से बच्चों को, जितने भी कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, हम उनको अच्छे से बता पाएंगे कि भैया कंपटीशन आपका कितना होने वाला है। तो यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले टोटल फॉर्म पड़ा था कल लगभग दस बजे, दस बजे यानी दस पी एम पे इसको अप्लाई किए थे। तो भैया यहाँ पे देखो टोटल फॉर्म पड़ गए थे। यहाँ पे देखो जो हम करते हैं अच्छे से देख लेना, यहाँ से आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, यहाँ देखो टोटल फॉर्म पड़े हैं पंद्रह लाख नौ, पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छप्पन फॉर्म जो है अप्लाई हुए थे कल, लास्ट डेट थी और दस बजे तक लगभग फॉर्म अप्लाई हुए थे। तो भैया यहाँ पे आपको टाइम भी दिखाते रहे, आपको विश्वास नहीं होगा तो हम सब कुछ एकदम दिखाने वाले हैं। यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको पता है जब आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं तो जीमेल पे यानी ईमेल आईडी पे आपका मैसेज जाता है, ठीक है ना। ईमेल आईडी भी मांगता है UPSI में और नंबर भी मांगता है, तो वेरीफाई करना होता है। सबसे पहले यहाँ देखिए नौ बज के पचास मिनट पे, ठीक है ना, अप्लाई किए थे दस, दस बजे लगभग, पंद्रह जून आपको दिख रहा होगा, लास्ट डेट खत्म हो चुकी है। तो भैया यहाँ पे देख लो अच्छे से, यहाँ पे देखो टाइमिंग आपको दिखा दे रहे हैं, यहाँ ए वाले देखिए, यहाँ से इसको देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ना, यहाँ देखो नौ बज के पचास मिनट और तारीख देख लीजिए अच्छे से, देखो तारीख, तारीख देख लो यहाँ पे वो दिख रही है पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस, ठीक है ना। ईमेल पे मैसेज आया है, स्क्रीनशॉट लेके आपको दिखा रहे हैं एकदम हंड्रेड परसेंट, ठीक है ना। तो भैया यहाँ देखो पंद्रह छः दो हज़ार इक्कीस, उसके बाद यहाँ पे देखो कितने फॉर्म पड़े हैं, पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ पचपन फॉर्म अप्लाई हुए हैं सिर्फ रजिस्ट्रेशन। अब इसमें से आपको बताएंगे कितना रियल फॉर्म है और कितने फर्जी फॉर्म है, सब कुछ क्लियर करने वाले हैं। ओके, आपको पता चल गया होगा, स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो भैया ये सारी चीज़ें हुई कब, लास्ट डेट आपको पता है पंद्रह तारीख थी जो कि समाप्त हो चुकी है। यहाँ पे देखो ठीक खत्म हो चुका है रजिस्ट्रेशन। अब आपको दिखाते हैं, एक तो बात हुई टोटल फॉर्म कितने पड़े थे, आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, टोटल फॉर्म पड़े हैं पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ पचपन, पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छप्पन फॉर्म पड़े हुए हैं UPSI में। कंपटीशन अभी देखने को मिलेगा, डरना ना, बिल्कुल भी डरना नहीं, ठीक है ना। सब कुछ हम क्लियर करने वाले हैं, आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो भैया ये तो फॉर्म की बात हुई, एक बात क्लियर आपको हो गई होगी कि UPSI में टोटल फॉर्म कितने पड़े हैं, एक बात क्लियर कर चुके हैं। अब इसमें से रियल फॉर्म कितना पड़ा है उसके बारे में जान लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले हमको जाना होगा यहाँ पे, यहाँ यहाँ देखिए राइटिंग पेज पीडीएफ पेज पे आ गए हैं भैया। तो यहाँ पे देखो टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए हैं, यहाँ देखिए टाइमिंग दस बजे आपको बता चुके हैं। उसके बाद यहाँ देखिए टोटल फॉर्म कितने फिल हुए ये भी बता चुके हैं, पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छप्पन। आप देखो यहाँ से टोटल फीस पेमेंट कितने हुई है, ये ये तो रियल फॉर्म यानी रजिस्ट्रेशन टोटल हुआ कि इसमें, क्योंकि टोटल रजिस्ट्रेशन का मतलब ये हुआ इसमें फर्जी फॉर्म बहुत हैं और इसमें वो भी कैंडिडेट हैं जो फीस अप्लाई नहीं किए हैं, तो इसमें टोटल एक टोटल है, ठीक है ना, आल जिसको बोलते हैं सब, इसमें सभी लोग इंक्लूड हैं, चाहे वो फीस पेमेंट किए हों या फिर फीस को पेमेंट नहीं किए हों। तो हम सबसे पहले बात करते हैं जो कैंडिडेट फीस को पेमेंट किया है वही एग्जाम देने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ देखिए टोटल ऑल फॉर्म अप्लाई हुए हैं कितना, यहाँ देखिए टोटल पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ छप्पन, ठीक है ना, दस बजे तक। तो भैया यहाँ पे देखिए टोटल फीस कितनी पेमेंट की है लगभग इतना देख लें तेरह हज़ार, सॉरी तेरह लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ छप्पन बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने फीस को पेमेंट किया है, क्योंकि तीन लाख बयालीस हज़ार ऐसे कैंडिडेट थे, तीन लाख बयालीस हज़ार जो कि हम दो, दो लाख अस्सी हज़ार ऐसे लिए हैं जो कि फीस को पेमेंट नहीं किए हैं। जब न्यूज़पेपर में आया था तो उसमें तीन लाख बयालीस हज़ार ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने फीस को पेमेंट नहीं किया था। भैया फीस को जो कैंडिडेट पेमेंट किया होगा उसी का फॉर्म, उसी का एडमिट कार्ड बनेगा, अन्यथा किसी का एडमिट कार्ड नहीं बनेगा। अभी स्क्रूटनी होगी, फॉर्म की चेकिंग होगी और बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो बाहर होंगे, क्योंकि आपको पता है यूपीपी UPSI में कोई, कोई भी, कोई भी फॉर्म को एडिट करने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं आता है, उसे में डिक्लेरेशन करने के लिए आ जाता है कि भैया इसको अच्छे से हम देख के आप लोग इसको पढ़ चुके हैं और दोबारा इसको मौका हम नहीं देंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। नहीं ये नाटक चलता रहेगा तो भैया एग्ज़ाम कब होगा कुछ अता पता नहीं रहेगा। इसीलिए वहाँ पे सब कुछ क्लियर करा लिया गया था। एक कसम होती है कि भैया हम जो भी भर रहे हैं सारी जानकारी दे रहे हैं, एकदम होशो हवास में एकदम सही इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो सारी चीज़ उसको बात छोड़ देते हैं। तो यहाँ देखो फीस पेमेंट किया तो कंपटीशन इतने पे होगा, इससे कम होगा, ज़्यादा नहीं होने वाला, याद रखना इससे कम होगा, क्योंकि तो फीस इतना पेमेंट किए, इतने बच्चे ऐसे हैं दो लाख अस्सी हज़ार और ज़्यादा हैं, लगभग तीन लाख से ज़्यादा हैं, फीस पेमेंट नहीं किए हैं, ठीक। तो भैया उनको भूल जाओ, वो तो बाहर हो गए, फीस जो पेमेंट नहीं किया, जो पेमेंट करने वाले इसमें आएंगे, कंपटीशन इससे हम लोग देखेंगे। और आपको बता दें इसी में रिस्क स्क्रूटनी चेक होगा तो भैया फॉर्म और कम होने वाला है। बाकी जब आपका एग्जाम होगा तो वहाँ पे लगभग साठ से बासठ परसेंट बच्चे एग्जाम देने जाते हैं, उसका अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं यहाँ से कंपटीशन। टोटल इतने फॉर्म पड़े देख लेना, तेरह लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ छप्पन से हम लोग निकालेंगे कंपटीशन कितना होगा। तो टोटल पोस्ट कितने हैं, नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पद हैं और क्वालिफाई होने वाले हैं स्टूडेंट पच्चीस हज़ार, यानी कि इतने में देख लेना तेरह तेरह लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ छप्पन में क्वालिफाई कैंडिडेट होंगे लगभग ढाई से तीन गुना। यहाँ पे देखो पच्चीस हज़ार कैंडिडेट प्लस पास होंगे, पच्चीस हज़ार पास होने वाले हैं। तो हम लोग जो कैंडिडेट पास होंगे, समझो इतनी सीट है, जो कैंडिडेट पास होंगे वहीं से कंपटीशन निकलता है, ठीक है ना, इससे नहीं निकलेगा कंपटीशन, इससे नहीं निकलेगा। जो कैंडिडेट जितने पास होंगे उससे यहाँ पे भाग दिया जाएगा, तब आपका कंपटीशन निकल के आएगा। हम लोग देख लेते हैं फटाफट। सबसे पहले आर रजिस्ट्रेशन हुआ, इस पर फर्जी पे देख लेते हैं जो आर रजिस्ट्रेशन हुए, इस पर हम लोग कंपटीशन देखते हैं तभी कितना है, जल्दी जल्दी देख लेते हैं। एक सीट के लिए कितने, या देखो एक सीट के लिए कितने बच्चों का कंपटीशन होने वाला है। सबसे पहले हम आल पे देख लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ देखो टोटल पंद्रह लाख इक्यानवे हज़ार नौ सौ पचपन से भाग दोगे, क्योंकि इतने बच्चे पास होने वाले हैं पच्चीस हज़ार से, तो टोटल तिरसठ बच्चे हो रहे हैं, यानी फर्जी रजिस्ट्रेशन सब कुछ लेके इस पर तिरसठ बच्चे हो रहे हैं, ठीक, एक सीट के लिए। और वहीं पर रियल डाटा की बात करते हैं, जो रियल आने वाले हैं तेरह लाख ग्यारह हज़ार नौ सौ छप्पन, इसे पच्चीस से पच्चीस हज़ार से भाग दोगे तो भैया टोटल बच्चे आ रहे हैं रियल में बावन कंपटीशन एक सीट के लिए। एक सीट आपको पाने के लिए टोटल बावन कंपटीशन, बावन लोग से फाइट करना पड़ेगा, जो कि बहुत कम है, बहुत ज़्यादा कम है। यूपी अभी रेलवे की बात करोगे तो यहाँ जो बावन दिख रहा है ना, वहाँ पे बावन सौ कंपटीशन आ जाएगा एक सीट के लिए। सोचो वहाँ पे कितनी महामारी है और यहाँ पे देखो कितना कम कंपटीशन है। थोड़ा सा मेहनत कर जाओगे हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा। और जो आपको अभी रियल में जो सामने दिख रहा है बावन परसेंट, अभी सोचो कितने बच्चे एब्सेंट होने वाले हैं, कितने बच्चे एग्जाम को छोड़ने वाले हैं और कितने बच्चों का फॉर्म रिजेक्ट होने वाला है। तो ये आंकड़ा आपका जो बावन दिख रहा है ये पहुंच ही आ जाएगा लगभग बत्तीस, ठीक है ना। तो बहुत ही कम कंपटीशन होने वाला है। जब तक आप फिजिकल दोगे तब तक कंपटीशन रह जाएगा बारह, ठीक। तो उसके लिए टेंशन ना लेना बिल्कुल भी, कंपटीशन बहुत ही अच्छा है और आपको बताते हैं अभी देखने के बाद सब कुछ क्लियर होने वाला है। तो उसके बाद यहाँ पे देखो, उसके बाद हम लोग बात करेंगे कंपटीशन की बात हो गई, दो चीज़ क्लियर हो गया, आपके टोटल फॉर्म कितने पड़े थे एक क्लियर हो गया, रियल और सब कुछ। और उसके बाद आपको कंपटीशन बता दिए कितना कंपटीशन है। अब बात करते हैं 2016 के बात करते हैं Cut Off के बारे में, उसके बाद फिर 2021 के बारे में Cut Off के ऊपर बात करते हैं कंपेयर करके। चलो बैक चलते हैं।
यहाँ पे देखिए हम लोग बैक आ गए। सबसे पहले हम बोले आपको ना ऑफिशियली बात करते हैं, जब भी स्मार्ट स्टडी बात होती है एकदम ऑफिशियली जेन्युइन बात होती है। तो भैया यहाँ पे देखिए पूरा ऑफिशियली आपको डाटा देने वाले हैं। 2016 में कितने फॉर्म अप्लाई हुए थे स्क्रीन पे देख लेना, ऑफिशियल एकदम, ठीक है ना, एक हज़ार परसेंट ऑफिशियल है। यहाँ पे देखो आप सभी को पता है, यहाँ पे देखो 2016 दिख रहा है ना, ऑफिशियल है। टोटल यहाँ पे डिक्लेयर किया था भर्ती बोर्ड ने। यहाँ देखो बारह, देखो बारह बारह दो हज़ार सत्रह से तेईस बारह दो हज़ार सत्रह तक एग्जाम हुआ था, यानी बारह दिसंबर से लेकर तेईस दिसंबर तक आपके एग्जाम चले थे ऑनलाइन। तो भैया यहाँ पे देखो टोटल फॉर्म कितने अप्लाई हुए थे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो टोटल कैंडिडेट कितने बच्चे एग्जाम दिए थे, पाँच लाख बयालीस हज़ार एक सौ चौबीस कैंडिडेट जो थे इन्होंने इतने बच्चे एग्जाम दिए थे। बारह तारीख से लेके तेईस तारीख तक एग्जाम हुआ था ऑनलाइन। क्लियर आपको दिख रहा होगा, अच्छे से देख लेना, दिख रहा है ना, पाँच लाख बयालीस हज़ार एक सौ चौबीस ये ऑफिशियल है। ओके, आपको ये तो दिखा होगा 2016 का। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो फटाफट, बाकी यहाँ पे सीट की बात हुई इसको देख लेना, इतनी सीट भरी गई हैं, ये सारी चीज़ इसको छोड़ देते हैं। अभी आपको कटाप दिखाते हैं, ठीक है ना, कटाप आपको दिखा दे रहे हैं। और यहाँ पे देखिए 2016 में अभी भी 2021 के मुकाबले कंपटीशन यहाँ पे ज़्यादा था 2016 में, जो कि 2021 में आपका कंपटीशन 2016 से अभी डाउन है, यानी कम है। आप बात करते हैं कटाप के ऊपर। यहाँ देखिए सबसे पहले हम लोग कटाप के ऊपर बात करते हैं। तो भैया 2016 का रिजल्ट है, ठीक है ना, पीडीएफ फॉर्म में 2016 का रिजल्ट हमारे पास है। यहाँ पे देखो सबसे पहले यहाँ पे देख लेना, आपको कटाप पूरा दिखाने वाले हैं, जनरल ओबीसी, ठीक है ना, जनरल का बताने वाले हैं, जनरल ओबीसी, ओबीसी, एससी और एसटी और फीमेल कैंडिडेट, ठीक है ना, सभी का Cut Off हम क्लियर करने वाले हैं। लास्ट Cut Off की बात करने वाले हैं कि जनरल कैंडिडेट कितने नंबर पर सिलेक्ट हुआ था, ओबीसी का कैंडिडेट कितने पे सिलेक्ट हुआ था, एससी कैंडिडेट का कितने नंबर पे सिलेक्ट हुआ था और एसटी कैंडिडेट का कितने नंबर पे सिलेक्ट हुआ था और फीमेल के कितने नंबर पे सिलेक्ट हुई थी। तो भैया सब कुछ क्लियर करने वाले हैं। यहाँ पे देखो सबसे पहले ऑफिशियल, यहाँ पे देखो रैंक वाइज हम देखें, सीरियल वाइज ले लिए हैं, ओपन कैटेगरी में देख लेना जो टॉप कैंडिडेट किया था। सबसे पहले यहाँ पे देखो टॉपर को 314 नंबर मारे थे, 314 नंबर इनका आया था पॉइंट तिरालीस, ठीक है ना, इन्होंने टॉप किया था UPSI में, ऑल इंडिया रैंक इनकी वन थी, 314 नंबर पाए थे और इन्होंने ऑल इंडिया रैंक इनकी वन थी, देख लो यहाँ पे टॉप किए थे। उसके बाद यहाँ पे देखो आपको दिख रहा होगा, अब यहाँ पे देखो टॉपर भी यहाँ पे देखो थोड़े से नंबर से रह गए, नहीं थे फेल हो जाते। टॉपर भी देख लो, ऐसे नहीं कि भाई टॉपर है तो सभी में नंबर ले आएंगे, इनका भी देखो एक सब्जेक्ट जो है कमज़ोर था, ठीक है ना, अभी मैथ हो सकता है, ठीक है ना, यहाँ पे देखो इनका मैथ नहीं है, ये रीजनिंग है या जीके है, जीके, ठीक है ना। तो भाई यहाँ पे देखो इनका कमज़ोर था, यहाँ पे देखो बावन नंबर मात्र लाए, जो कि पचास नंबर, पचास नंबर पाना जरूरी था और दो नंबर ज़्यादा, मात्र दो नंबर Cut Off से दो नंबर ज़्यादा है, फिर भी इन्होंने तीन सौ चौदह नंबर ले आके टॉप किए हैं। क्लियर दिख रहा होगा, देख लो टॉपर का ये हाल है भैया, देख लो तीन सौ चौदह नंबर पाए हैं। तो अच्छे से देख लें, सभी के सब्जेक्ट मजबूत नहीं होते, किसी ना किसी कमज़ोर होता है, चाहे जैसे मान लीजिए चाहे रीजनिंग कमज़ोर होगा बच्चों का या फिर मैथ कमज़ोर होगा, तो आप दूसरे में स्कोर करिए। जैसे आपको मैथ कमज़ोर है तो आप दूसरे में स्कोर करिए, आपका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा, डरना बिल्कुल नहीं। सोचो इस बच्चे का कमज़ोर यहाँ तक कमज़ोर सब्जेक्ट था, चाहे जीके हो, मैथ तो कमज़ोर होगा नहीं, जीके था, ठीक है ना। तो जीके में देखो बावन नंबर मात्र लाया, बाकी और सब्जेक्ट नंबर हिंस दिया, सब लेवल बराबर हो गया और इन्होंने टॉप कर दिया। ये सारी क्लियर हो टॉपर की बात हुई। अब आपको दिखाते हैं कि जनरल कैटेगरी में जनरल कैटेगरी में जो लास्ट नंबर पे सिलेक्ट हुआ कैंडिडेट जिनको सिविल पुलिस मिली है उनको दिखाने वाले हैं। चलते हैं कट ऑफ पे, लेकिन यहाँ देखिए जो लास्ट जनरल का कैंडिडेट है इनकी कट ऑफ देख लेना, जनरल देख लेना लिख दे रहे हैं, ठीक है ना। जनरल की कट ऑफ है, ऑफिशियल सेलेक्टेड है, देखो इनको मिली एफ एस एस ओ, ठीक है ना। तो भैया यहाँ पे देखो इन्होंने क्या सबसे पहले प्रेफरेंस पे रखा था सिविल, उसके बाद पी एस सी और लास्ट पे एफ एस एस ओ रखे थे, इनको लास्ट वाली ही मिली है। तो भैया दो सौ इक्यानवे, ठीक है ना, सॉरी दो सौ इक्यावन नंबर इनकी कट ऑफ गई थी। ये लास्ट कैंडिडेट है, जो हम करके अच्छे से देखो यहाँ पे आपको देख लें, दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे देखो कितना नंबर आया था जनरल में, लास्ट कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है दो सौ इक्यावन नंबर पॉइंट वन एट नंबर पाए थे और इनका सिलेक्शन हुआ था। सब्जेक्ट वाइज इनका स्कोर देख लो, एक सब्जेक्ट में देखो इनका सड़सठ नंबर है, दूसरे में तिरपन नंबर है, फिर छाछठ और फिर तिरसठ। इन्होंने इतने नंबर पाके सेलेक्ट हुए हैं एफ एस एस ओ, इनको F S S O post इनको मिली है, ठीक। तो भैया तो जनरल की बात हुई, लास्ट कैंडिडेट दो सौ इक्यावन नंबर। अभी बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट की। अब यहाँ पे देखिए लास्ट कैंडिडेट जो ओबीसी का सिलेक्ट हुआ था, यहाँ पे देखो इनका रजिस्ट्रेशन नंबर दिख रहा हो, इनकी रैंक थी दो हज़ार एक सौ उनसठ रैंक थी, ठीक है ना, दो हज़ार एक सौ उनसठ रैंक थी। और यहाँ पे देखो इनका, इनको भी एफ एस एस ओ मिली है। इन्होंने सबसे पहले सिविल भरा था, फिर एफ एस एस ओ भरा था, इनको एफ एस एस ओ मिल गई और थर्ड पे रखे थे पी एस सी। तो उसके बाद यहाँ देखो इनका स्कोर दिखा दे रहे हैं आपका, टोटल इनका स्कोर था यहाँ पे देखो अच्छे से, सॉरी ये जो सीरियल नंबर है भैया इनकी रैंक है, इनकी रैंक है दो हज़ार दो हज़ार आठ सौ इक्यानवे रैंक है, ठीक है ना। तो इनको देखो टोटल यहाँ पे देखो नॉर्मलाइज स्कोर है, ये नॉर्मलाइजेशन होके मिला है, ठीक है ना। ये स्कोर जो है नॉर्मलाइजेशन होके है। तो ओबीसी कैंडिडेट का देख लो, जो लास्ट कैंडिडेट सेलेक्ट हुआ है जिनके फाइनली जॉब लग गई है, दो दो सौ सत्ताईस, दो सौ सत्ताईस नंबर इनका स्कोर था पॉइंट बहत्तर, ठीक है ना। सब्जेक्ट वाइज स्कोर इनका देख लो कितना था, उनहत्तर, इक्यावन, पचपन, इक्यावन। सोचो पहले यहाँ पे देखो गजब की बात है भैया, पचास नंबर कट ऑफ था और इन्होंने कितना नंबर से कट ऑफ से एक नंबर ज़्यादा मारे हैं, इक्यावन इक्यावन। अगर एक नंबर दो डेढ़ नंबर कम होता तो फेल हो जाते। सोचो दो सौ सत्ताईस नंबर क्यों ही ना पाए हैं, अगर यहाँ पे उनचास हो जाता है तो फेल हो जाते कैंडिडेट। लेकिन देखो लक देखो इनको, मेहनत देखो कि एकदम लेवल पे आके पास हुए इनको, और ऐसे वैसे नहीं इनको जॉब भी मिल गई, ठीक है ना। तो कितना कैंडिडेट में सिलेक्शन हुआ था, दो सौ सत्ताईस number OBC last candidate selection हुआ था इनका। अब बात करते हैं एससी कैंडिडेट की। अब यहाँ पे देखो ऑफिशियली आपको एससी कैंडिडेट का दिखाने वाले हैं। आज तक मैं कई वीडियो देखा हूँ, रिकमेंड में आती है, लेकिन जब भी देखा हूँ सभी लोगों ने, बहुत मैक्सिमम लोगों ने, नब्बे परसेंट लोगों ने गलत बताया यार। कैसे आप लोग विश्वास कर लेते हो, कमेंट भी आप लोग नहीं करते हो जाके कि आप ये जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हो गलत दे रहे हो। भैया कट ऑफ यहाँ पे गई एससी की दो सौ ग्यारह, कुछ तो पता नहीं होगा लेके चले आएंगे। बहुत लोगों को कट ऑफ बताते हैं एससी की दो सौ चौंतीस नंबर गई है, किसी को बताते हैं दो सौ सत्ताईस नंबर गई है, कोई बताता है दो सौ पचास, मतलब अंधाधुन ऐसे धोखे हैं। और आप लोग कमेंट कर दोगे very nice, nice, super nice, super duper video, thanks, ये सब बोल दोगे तमाम। लेकिन कम से कम थोड़ा सा दिमाग लगाओ, आप लोग दरोगा बनने जा रहे हो और थोड़े से भी आपको ये सबकी नॉलेज नहीं होगी कि प्रीवियस ईयर अच्छे से कट ऑफ देख लें, जो जेन्युइन है उसका चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें जो रियल इन्फॉर्मेशन दे रहा है। गलत गलत इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे, प्रसाद बांटते रहेंगे, आप लोग ग्रहण करते रहोगे, लेते रहोगे, नीचे थैंक यू, वेलकम, ये सब वगैरह वगैरह अच्छे से उनको देते रहोगे और कुछ भी समझ में नहीं आएगा जो बताएंगे उसको मानते रहोगे। तो सबसे पहले एकदम ऑफिशियल पे जाया करो, ऑफिशियली डाटा देखा करो कौन सा चैनल है जो जेन्युइन बता रहा है, एकदम हंड्रेड परसेंट सही जानकारी आपको दे रहा है। तो भैया यहाँ पे स्मार्ट स्टडी पे से चले आओगे, कभी भी गलत जानकारी नहीं देता हूँ, जो भी देता हूँ एकदम सटीक और एकदम ऑफिशियली दिखाने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि इतने बच्चे इतने बच्चे जुड़े हुए हमसे, सब लोग भरोसा करते हैं कि स्मार्ट स्टडी ऐसा चैनल है कि जो कि एकदम सटीक और सत्य एकदम जानकारी देता है, एकदम सटीक। तो पहले यहाँ पे देखो, आज के बाद कोई कंफ्यूजन मत रहना, कोई भी चैनल अगर इससे दो इससे ज़्यादा बता देगा कट ऑफ तो याद रखना वो एकदम आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा है। और जितना ऑफिशियली आपको बताएं 2016 में सीट थी और दो तैंतीस सौ सीट थी ना, तैंतीस सौ सात, याद रखना आज भी लिख दे रहा हूँ, तीन हज़ार तीन सौ सात सीट थी। और कोई भी बच्चा इससे कम बताएगा तो याद रखना एकदम फर्जी बता रहा है। और फॉर्म कितने भरे थे, पाँच लाख बयालीस हज़ार एक सौ चौबीस फॉर्म अप्लाई हुए थे टोटल, इतने बच्चे एग्जाम दिए थे। इससे भी ऊपर नीचे बताया समझो गलत बता रहा है, ठीक है ना। और कटाप आपको जो एकदम बता रहे हैं इससे ज़्यादा ऊपर नीचे बताया समझो एकदम गलत बताया, क्योंकि ऑफिशियल रिजल्ट उन्होंने देखा ही नहीं, नहीं डाउनलोड किया है। तो भाई यहाँ पे देख लो एससी कैंडिडेट का आज के बाद कोई भी भ्रम नहीं रहना चाहिए और कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए। तीन हज़ार एक सौ तिरालीस इनकी रैंक है और ये सेलेक्ट हुए हैं candidate. SC last cut off इनकी गई थी, यहाँ पे देखो 200 नंबर लाना था, 211 नंबर ला के इनकी फाइनली जॉब लग गई है। अब इनको सिलेक्शन हो चुका है। 211 नंबर अठारह, दो सौ ग्यारह पॉइंट वन एट नंबर पाके इनका सिलेक्शन एससी में हो चुका है। अब इन्होंने सबसे पहले देख लेना सिविल भरे थे और इनको सिविल मिल गई है। फिर उसके बाद पीएससी, उसके बाद तीसरे नंबर पे कुछ नहीं रखे थे, क्लियर। इसके बाद तिरपन नंबर एक सब्जेक्ट पाए हैं, एक सब्जेक्ट में पचास number, oh my god, oh my god. यहाँ देखो सबसे पहले यहाँ देख लो भैया, अब यहाँ पे देख सकते हो किस्मत देखो, किस्मत का खेल नहीं कहोगे क्या कहोगे, किस्मत ये देख लो पचास नंबर पाए हैं, point three five five three. सोचो पचास नंबर क्वालिफाई पाना था और पचास ही नंबर पाके इनका सिलेक्शन हुआ है। कितनी किस्मत है देख लो इनकी, कितनी चमकदार किस्मत है जो कि इनका सिलेक्शन बहुत ही आराम से हो गया। सब एवरेज तिरपन, पचास, बावन, चौवन, देख लो दो सौ ग्यारह नंबर पाके दरोगा बन गए हैं। क्लियर दिख रहा होगा। इससे आपको हम ज़्यादा कोई बताएगा तो भैया यहाँ पे चले आना स्मार्ट स्टडी पे, देख लेना, बता देना वहाँ पे स्मार्ट स्टडी चैनल पे ये सारी चीज़ें बताए थे जो कि आप रॉन्ग बता रहे हो। क्लियर। ये तो बात हो गई कितने जनरल की बात की है, जनरल की बात कर ली है, ओबीसी की बात कर ली है। जनरल की बात की है तो दो सौ इक्यावन बता चुके हैं, पॉइंट जोड़ लेना। और ओबीसी की बात करते हैं तो दो सौ सत्ताईस और एससी की बात करते हैं तो दो सौ ग्यारह नंबर कटाफ हुआ था, इनका गया था कटाफ। और एसटी की बात करते हैं तो भैया एसटी भूल जाओ, क्योंकि एसटी कटाफ समझो पूरी की पूरी सीट खाली चली गई, उनकी बात ही मत करो कटाफ की, क्योंकि कोई कटाफ डिक्लेयर नहीं हुआ था। एक कैंडिडेट था जो कि जनरल में पाके एफ एस ओ सेलेक्ट हुआ था, उन्होंने एफ एस ओ भरा था, उसी एक कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ था और किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन नहीं हुआ था, ठीक है ना। तो भैया यहाँ पे सर्च करते हैं एस टी, यहाँ पे देखो सर्च किए वो उस पर बहुत आ जाएगा, ये सब देखो ले लिए फालतू। यहाँ पे सर्च करते हैं, वेट करो थोड़ा सा वेट कीजिए, आपको दिखाई दे रहा हूँ, रुक जाओ थोड़ा से।
एक सेकेंड, वन सेकेंड वेट कीजिए। यहाँ पे एस टी कैंडिडेट, सॉरी रुक जाओ रुक जाओ, जस्ट वेट करो, हम आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना भैया, हम आपको दिखा दे रहे हैं ऑफिशियल या फोर है ना, यहाँ पे इसको कॉपी किए, यहाँ पे देखो दिख रहा है, यहाँ पे इसको कॉपी कर ले रहे हैं, यहाँ पे लिख रहे हैं हम खुद ही, देखो सामने आपके दिख रहे हैं, फोर लिखें, फिर उसके बाद यहाँ पे सॉरी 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 फोर, उसके बाद यहाँ पे सामने आपको दिखा रहे हैं, उसके बाद एस टी, देखो भैया सर्च कर दिए, देख लो एकदम एकदम ऑफिशियली दिखा रहे हैं आपको, ठीक है ना। देखो यहाँ पे, हाँ एस आई, यहाँ देखो सॉरी इनको सिविल पुलिस मिली है, देखो अच्छे से यहाँ पे देख लो भैया, एस टी कैंडिडेट मात्र एक कैंडिडेट है जिन्होंने सभी की सभी सीट खाली चली गई, दो सौ सत्ताईस नंबर मात्र पाया था, एक कैंडिडेट एस टी का सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पे देखो सिविल पुलिस इनको मिल गई, सिर्फ एक ही मात्र कैंडिडेट मेल कैंडिडेट में कट, इन्हीं यही सिलेक्ट किए थे, ये इनका सिलेक्शन आराम से हो चुका है, बाकी अन्यथा किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन नहीं हुआ है। अब आपको हम सब कुछ दिखा दिए हैं कि भैया यहाँ देखो एस सी कैंडिडेट से ज़्यादा कट ऑफ गई, क्योंकि आपको पता है एस टी कैंडिडेट कम है और कंपटीशन इनका ज़्यादा बढ़ जाता है। इस बार भी ऐसा होने वाला है, इस बार भी ऐसा होने वाला है। जनरल को आपको बता चुके हैं दो सौ इक्यावन, ठीक, और ओबीसी कैंडिडेट का दो सौ सत्ताईस उनका गया है, और एससी कैंडिडेट का बात करते हैं तो भैया दो सौ ग्यारह नंबर, और एसटी कैंडिडेट की बात करते हैं एसटी, तो इनका भी दो सौ सत्ताईस नंबर गया, जो कि एससी कैंडिडेट से ज़्यादा जाएगा, इस बार भी ज़्यादा जाएगा। और सबसे कम Cut Off की बात करते हैं तो एससी कैंडिडेट का रहेगा। हम लोग अब देखते हैं फटाफट महिलाओं का देख लेते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं दो हज़ार इक्कीस की Cut Off की। अब यहाँ पे देखिए हम बात करते हैं, अब स्पेशल फीमेल कैंडिडेट की बात करते हैं, फीमेल का Cut Off कितना गया था जल्दी जल्दी देख लेते हैं, उसके बाद सारी बात करते हैं। तो यहाँ पे फीमेल की बात करेंगे तो OBC, O general, OBC, SC, ST की बात करते हैं, फटाफट हम आपको दिखा दे रहे हैं। यहाँ देखिए, यहाँ पे गर्ल्स की टॉपर की बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखो जनरल में जो कैंडिडेट होते हैं, जनरल के जो टॉपर होते हैं वो टॉप करते हैं नंबर वन पे, पूरा ओवरऑल ऑल इंडिया, ठीक है ना। जनरल पे जो फाइट करते हैं वो number one overall India top करते हैं। उसके बाद टॉपर कई प्रकार के होते हैं, ओबीसी टॉप होते हैं, एससी टॉप कैंडिडेट और फीमेल में टॉप कैंडिडेट ओबीसी एससी सब डिक्लियर होता है, क्लियर। तो उसके बाद यहाँ पे देखो इनकी रैंक वन थी गर्ल्स में, तीन सौ नौ नंबर पाई थी, तीन सौ नौ नंबर पाके इन्होंने टॉप किया था ऑल इंडिया गर्ल्स में। तो इनका स्कोर देख लेना पचासी, अट्ठावन, इनका भी सब्जेक्ट भी है तिरानवे और बहत्तर। फीमेल कैंडिडेट है, तीन सौ नौ नंबर इसका इनका स्कोर है भैया, ठीक है ना। आगे बात करते हैं अब इनका जनरल में Cut Off कितना लास्ट में फीमेल का गया था, जनरल में देख लेते हैं हम लोग फटाफट, जनरल में देखते हैं फटाफट, आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देखो जनरल की बात करते हैं तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे अच्छे से दिख रहा होगा, यहाँ पे देखो टोटल सिलेक्शन हुआ है जनरली का, ठीक है ना। तो टोटल यहाँ पे दो सौ चौबीस, यहाँ देखो लास्ट कैंडिडेट जिनका सिलेक्शन हुआ है फीमेल में दो सौ चौबीस नंबर मारी थी, दो सौ चौबीस नंबर जनरल कैंडिडेट का है और भी फीमेल का है, ठीक है ना। क्लियर पता चल गया होगा जनरल। अब ओबीसी की बात करते हैं तो यहाँ पे ओबीसी की बात करते हैं, फटाफट देख लेते हैं। तो ओबीसी का कैंडिडेट का गया था दो सौ बीस, दो सौ बीस नंबर लास्ट कैंडिडेट जो थी इनका गया था। और एस ओबीसी, उसके बाद एससी की बात करते हैं तो नॉन क्वालिफाई, एससी को SC candidate no qualify, ST candidate no qualify, दो सौ नंबर ही नहीं ला पाई और सब की सब भैया सीट इनकी हो गई खाली। मात्र यहाँ पे देखो ओबीसी कैंडिडेट की बात करते हैं तो one two three four five, पाँच महिलाएं सिर्फ सिलेक्शन हुआ था, पाँच महिलाओं का, पाँच महिलाओं का सिलेक्शन हुआ था। बाकी तीन सौ महिलाएं जो ऐसी थी जनरल पे सिलेक्शन हुआ था, जनरल, बाकी सिर्फ पाँच महिलाएं ओबीसी पे सिलेक्शन हुआ था। और एससी कैंडिडेट की कोई महिला क्वालिफाई नहीं कर पाई, एसटी कैंडिडेट की कोई भी महिला क्वालिफाई नहीं कर पाई, दो सौ नंबर नहीं ला पाई। चलो फटाफट हम लोग कटाप देख लेते हैं, फटाफट कटाप की बात करते हैं। यहाँ पे देखो हम लोग कटाप देखते हैं, सबसे पहले कटाप कितनी जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो जनरल की कटाप कितनी गई थी आप सभी को पता है, दो सौ इक्यावन नंबर, ठीक है ना, दो सौ इक्यावन। ओबीसी कैंडिडेट की कितनी कटाप गई थी, दो सौ सत्ताईस नंबर, ओके। और एससी कैंडिडेट की कटाप कितनी गई थी भैया, दो सौ ग्यारह नंबर। एसटी कैंडिडेट की कटाप कितनी गई थी, तो दो सौ सत्ताईस नंबर इनकी भी कटाप गई थी, क्लियर। ये तो बात हुई दो हज़ार सोलह की। बाकी फीमेल की बात करते हैं तो जनरल में, जनरल की फीमेल की बात करते हैं तो दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस और ओबीसी की बात करते हैं तो दो सौ बीस नंबर, बाकी कोई महिला क्वालिफाई नहीं कर पाई थी, ठीक। ये तो दो हज़ार सोलह की बात हुई। अब याद रखना दो हज़ार इक्कीस में कट ऑफ कितनी जाने वाली है Expected, मान लो फॉर्म जितने पढ़े हैं सब कुछ पढ़ा है, पूरा डाटा बता चुके हैं। अब उसके बाद बताने वाले कट ऑफ कितनी आपकी जाने वाली है, स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा दो हज़ार सोलह वर्सेस कंपेयर दो हज़ार बीस। तो यहाँ पे देखो प्लस, यहाँ पे देखो दो सौ इक्यावन जो दिख रहा है आपको, इसमें यहाँ पे देखो सबसे पहले यहाँ पे देखो जनरल की बात करते हैं तो यहाँ पे प्लस बीस नंबर जोड़ दो, जोड़ देना, ठीक है ना। और यहाँ पे देखो प्लस, इसमें भी बीस नंबर जोड़ो, बीस नंबर जोड़ देना फटाफट। उसके बाद यहाँ पे दो दो हज़ार ग्यारह में देखो इनका दो सौ ग्यारह में दो सौ बीस नंबर इसका जोड़ो। एस सी कैंडिडेट में, एस सी कैंडिडेट का देखो बीस नंबर इनका जोड़ो, और उसके बाद यहाँ देखो एस टी कैंडिडेट का इनका जोड़ो बीस नंबर, ठीक है ना, इनका भी जोड़ो फटाफट, इतना जोड़ लेना, इतनी कटाव आपकी जाने वाली है। और महिलाओं की बात करते हैं, इसमें से देखो फटाफट यहाँ देखो महिलाओं की बात करते हैं, इनका जोड़ लो फटाफट, यहाँ पे देखो पाँच नंबर, ठीक है ना। और इनका देखो इन महिलाओं को ओबीसी की बात करते हैं, इनका भी जोड़ लो पाँच नंबर, ठीक है ना। इतनी कटाव जाएगी, स्क्रीनशॉट ले लेना। ये दो हज़ार इक्कीस की बात करें, दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस, ओके। जनरल की बात हो गई, ओबीसी की बात हो गई, एससी कैंडिडेट की बात हो गई, एसटी कैंडिडेट की बात हो गई, जनरल फीमेल और ओबीसी फीमेल और एसटी की बात करते हैं, सिर्फ क्वालिफाई कर लेना, याद रखना। फीमेल की बात कर रहे हैं एससी की, क्वालिफाई कर लेना, दो सौ नंबर ला लेना, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और वहीं पे बात करते हैं एसटी की, आप भी महिलाओं की बात करते हैं, दो सौ नंबर लेते आना, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा, कोई रोक नहीं पाएगा, ठीक। ये तो बात हुई स्पेशल इतनी कटाप, इतना जोड़ लेना, स्क्रीन, स्क्रीन पे स्क्रीन वो ले लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है ना। इतनी कटाप आपकी जाने वाली है, इससे थोड़ा बहुत कम जा सकती है लेकिन ज़्यादा नहीं जाएगी, जिनका सिलेक्शन दो हज़ार इक्कीस में होने वाला है, याद रखना, स्क्रीनशॉट ले लेना, दिख रहा होगा जनरल ओबीसी एससी एसटी। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस की, एक्स सर्विसमैन की, क्लियर, क्योंकि हम किसी का छोड़ेंगे नहीं। ईडब्ल्यूएस की बात करते हैं, ईडब्ल्यूएस इनकी कैंडिडेट की कट ऑफ कितनी जाएगी, तो इनकी भी जनरल के इर्द गिर्द रहती है, थोड़ा सा कम रहता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो दो सौ पचास प्लस बीस यानी दो सौ सत्तर, ठीक है ना। दो सौ सत्तर नंबर आपकी कट ऑफ लगभग लगभग दो सौ सत्तर नहीं जाएगी, लगभग दो सौ पैंसठ नंबर, दो सौ पैंसठ या अड़सठ नंबर आपकी कट ऑफ जाएगी, दो सौ पैंसठ नंबर तक आपकी कट ऑफ जाएगी ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट की। इतना नंबर आप लोग पाओगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगर कोई भी टीचर या फिर कुछ भी बताए तीन सौ साढ़े तीन सौ नंबर जाने वाली, तीन सौ नंबर कट ऑफ, आँख मूंद पर भी विश्वास मत करना, तीन सौ नंबर कट ऑफ किसी भी हालत नहीं जाएगी। तीन सौ नंबर की बात करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि बहुत से बच्चे हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट यानी हंड्रेड परसेंट जितने सीट है, जितना फॉर्म अप्लाई हुआ इतने बच्चे कभी नहीं जाएंगे एग्जाम देने, लिख दे रहा हूँ हंड्रेड परसेंट, क्योंकि बहुत से लगभग प्रेजेंटी होती तो ज़्यादा ज़्यादा पैंसठ परसेंट, बासठ परसेंट, साठ इतनी होती। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना, सीट बहुत ज़्यादा है, मौका बहुत अच्छा है। इस बार आराम से अगर इतना नंबर लाओगे जितने कट ऑफ बताए हैं, ई डब्ल्यू एस बताते हैं, अभी बताते हैं एक्स सर्विसमैन की, बता दे रहे हैं ex serviceman. Ex serviceman home guard की बात करते हैं भैया आपका दो सौ दस नंबर प्लस रहेगा, ठीक है ना। दो सौ नंबर आप लोग लाओगे सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ा है तो दो सौ दस नंबर लाओगे तो आप सभी का सिलेक्शन आराम से हो जाएगा, चाहे ई डब्ल्यू एस में एक्स सर्विसमैन हो और फिर या फिर होमगार्ड हो। दो सौ दस नंबर सबका जनरल की बात कर चुके हैं, ओबीसी की बात कर चुके हैं, एससी की बात कर चुके हैं, एसटी की बात कर चुके हैं और ईडब्ल्यूएस की बात कर चुके हैं, एक्स सर्विसमैन की बात कर चुके हैं, होमगार्ड चाहे हो, और फिर All Female की बात कर चुके हैं कट ऑफ के ऊपर। इतनी कट ऑफ आपकी जाने वाली है, बिल्कुल भी निश्चिंत रहना, डरना बिल्कुल नहीं है। कट ऑफ ज़्यादा हवा कोई बनाएगा निश्चिंत रहना, रिकॉर्ड फॉर्म पड़े ऐसा कुछ नहीं, कंपटीशन उतना है बल्कि उससे कंपटीशन कम है। ओवरऑल कंपटीशन की बात करते हैं तो कंपटीशन लो है, उससे बहुत लो है, क्योंकि ये सीट जो है आपको बत्तीस कंपटीशन दिख रहा है बावन से बत्तीस आएगी, बत्तीस से बारह आ जाएगी, कब आएगी कुछ पता ही नहीं चलेगा आपको। क्लियर? तो भैया अपने सब्जेक्ट को मजबूत करो। आप सभी को पता है चार सौ नंबर के पेपर होने वाले हैं, चार सौ नंबर का पेपर होगा, एक सौ साठ क्वेश्चन आएगा, हर क्वेश्चन का ढाई नंबर मिलेगा और आपको पैंतीस प्रतिशत अंक लाना जरूरी है हर सब्जेक्ट में, यानी चालीस पहले चालीस चालीस प्रश्न हर सब्जेक्ट में होंगे, सभी सब्जेक्ट में, हिंदी, रीजनिंग, मैथ और जीके, ठीक है ना। तो उसमें से चौदह प्रश्न आपको सही करने होंगे सभी सब्जेक्ट में, जितने चौदह चौदह प्रश्न, यानी पैंतीस प्रतिशत अंक लाना जरूरी है। क्लियर? ये भी पता चल गया अच्छे से। तो आपको बढ़िया से मेंटेन करके चलना सभी सब्जेक्ट को, चाहे हिंदी हो, रीजनिंग हो, मैथ हो या फिर जीके हो, सबको बैलेंस बना के चलना, सब कुछ क्लियर करना। उसके बाद आपको जैसे मान लीजिए आईपीएससी के कैसे कैसे प्रश्न कहाँ से आया था उसके ऊपर वीडियो सब कुछ बना चुके हैं, जाके जीके बनाए लिस्ट वाइज पूरा प्ले लिस्ट बना चुका हूँ, जाके देख लेना, ठीक है ना। देखने के बाद आपका पूरा डाउट क्लियर होने वाला है, अच्छे से जाके देख लीजिएगा। बाकी सब कुछ हम क्लियर कर चुके हैं, पूरा ऑल, पूरा 2016 से लेके 2021 तक लास्ट डेट तक जितना क्लियर करना था भैया सब कुछ क्लियर कर चुके हैं। अब कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए। अब आपका कंपटीशन क्या है, कैसा है, कितना है, कैसे कैसे होगा, सब कुछ क्लियर कर चुके हैं। नंबर कितना लाना है, कंपटीशन कितना है, सब कुछ क्लियर कर चुके हैं भैया, ठीक है ना। अब वीडियो बहुत लंबी हो रही है, नहीं बहुत बोरियत फील करोगे। अब मेरे लिए आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। Thank you, धन्यवाद।